Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। देखिए, अब मैं आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लाई हूँ, नए तरीके से step कट करना मैं आप लोगों को बताऊंगी इस वीडियो में। देखिए, किसी के भी कितने भी लंबे बाल हों, कितने भी छोटे बाल हों, बट आपको बस जो तरीका मैं बता रही हूँ वो तरीका यूज़ करना है। बहुत ही easy technique है ये step कट करने की। आपको इस तरीके से तीन पोनी बांधनी है। अब देखिए, पोनी बांधने का तरीका बहुत बारीकी से है। एक, एक जो आगे का पार्टीशन है वो एयर टू एयर लेना है और बीच का बिल्कुल क्राउन एरिया लेना है, पीछे का पूरा एरिया लेना है। तो देखिए, तीन ये पोनी बांधनी है। देखिए, जब ज़्यादा step चाहिए, शॉर्ट करने हैं तो आप चार भी बांध सकते हो, बट इनको थोड़ा सा लॉन्ग चाहिए थे तो इसलिए मैंने तीन पोनी बांधी के तीन step आए। तो देखिए, मैं बार बार आप लोगों को ये वीडियो में दिखा रही हूँ, इस तरीके से आपको पोनी बांधनी है जैसे कि मैंने बांधी है आपको। देखिए, बिल्कुल सेम इसी तरीके से, बिल्कुल आगे वाली बिल्कुल आगे ले जाके बांधनी है, बीच वाली बिल्कुल ऊपर बांधनी है एकदम नब्बे डिग्री पे, और जो पीछे वाली है वो भी ऊपर बांधनी है सिक्सटी डिग्री पे, बिल्कुल इस तरीके से। और देखिए, ये ध्यान रखना है कितनी लेंथ छोटी करनी है। तो देखिए, मेरे को इनकी इतनी लेंथ छोटी करनी थी, कम से कम चार पाँच इंच बाल निकालने थे, तो मैंने उनकी देखिए चार पाँच इंच बाल निकाले। अब उसी के बराबर सेम मुझे सारी पोनियों के बाल निकालने जो बाकी दोनों रह गई हैं। तो देखिए, ये देखिए, अब मैं सेम उसी को नाप के, उसी का अंदाज़ा लगा के, देखिए बस आपको मैंने हमेशा एक चीज़ बोलती है, इसकी गाइडलाइन ध्यान रखिए। ये देखिए, आपको एक step के बीच में कम से कम एक से डेढ़ इंच का, दो इंच का गैप देना है। और ये वो वाले step होते हैं, जैसे कई लोगों को होते हैं कि थोड़ा सा बाउंसी ज़्यादा लगे बाल, इनको थोड़ा बाउंसी हेयर चाहिए था और बहुत ज़्यादा ऐसे नहीं चाहिए थे कि बहुत ज़्यादा जैसे कि मैं और जो कटिंग करती हूँ उस टाइप की। इस ये भी एक तरीका है step कट करने का। मैं, मेरे, मुझे था कि मैं आपको हर एक तरीका बताऊं अपने तरीके से step कट करने का। तो ये भी एक तरीका है बहुत इजी, जो beginner होते हैं जिनको haircut नहीं आता तो वो इस तरीके से भी haircut कर सकते हैं, step कट कर सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने बिल्कुल, ये जो आपने कटिंग करनी है ना, बिल्कुल फिनिशिंग से करनी है। ऐसा नहीं है कि जो मैंने ये तीन पोनी बनाई है आड़ी टेढ़ी काटनी है। देखिए, एक दो तीन, और तीनों में बराबर गैप है, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। अब ये जो रबड़ है वो हमने काट देनी है। देखिए, निकालेंगे तो कई बार क्लाइंट के बाल खींचते हैं निकालने में, ये जो प्लास्टिक की जो रबड़ें होती हैं इनको खींचने में बड़ा क्लाइंट के बाल खींचते हैं, तो मैंने ये सीज़र से काट दिए। और देखिए, काटने के बाद मैं आपको सारे बाल पीछे करके मैं इनके दिखाती हूँ, फिर आप मुझे बताना इनके स्टेप्स किस तरीके से आए। ये देखिए, ये देखिए कितने अच्छे तरीके से step हैं। ये बहुत ही easy technique है step कट करने की। देखिए, बहुत सारी ऐसी टेक्निक है जिससे आप स्टेप्स कट कर सकते हो।
जो बिगनर होते हैं, जिनको नहीं आती कटिंग तो ये देखिए कितने, अब मैं आपको ब्लो ड्राई करके दिखाऊँगी। और देखिए जब ये वाले कट होते हैं ना, जिस तरीके से हम काट रहे हैं तो सेम उसी प्रोसीजर से हमें उसका ब्लो ड्राई भी करना है। मैंने सारे बालों को आगे किया और सारे बालों को आगे करने के बाद मैंने ड्रायर किया। और देखिए चौड़े वाले ब्रश से आप करें, अगर आप गोल वाला चला सकते हैं तो उससे भी कर सकते हैं, बट इनके बाल थोड़े हैवी थे तो इसलिए मैंने चौड़े वाले ब्रश का यूज़ किया। ये देखिए इस तरीके से आपको इनके बालों में ब्रश करना है और जो बाल निकलते जाते हैं उनको निकलने दें, ऐसा नहीं कि आपके पूरे बाल, क्योंकि देखिए ये स्टेप्स कट हैं, स्टेप कट में आपको छोटे बड़े ये होंगे ही होंगे, लास्ट का स्टेप फिर ऊपर का स्टेप, ये देखिए जैसे कि मैं आपको वीडियोस में दिखा पा रही हूँ, इस तरीके से आपको और ब्लो ड्राई बहुत अच्छे तरीके से करना है और कोई इसमें आपको एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगाना कि अलग से कुछ करना नहीं, सारे बालों को आपने आगे की तरफ लेके करना है। और देखिए कितने अच्छे तरीके से इनके ब्लो ड्राई हैं, क्योंकि देखिए इनको इसी तरीके के स्टेप चाहिए थे जिनसे कि इनके बालों में बहुत अच्छा बाउंस आए। ये देखिए जिस तरीके से मैं आपको इनका पूरा कट दिखाऊंगी। देखिए कई बार होता है कि हम वीडियो में जैसा हम कर रहे होते नहीं समझा पाते, पर मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि आपको समझा पाऊँ अपने तरीके से कि आप किस किस तरीके से स्टेप कट कर सकते हैं। ये देखिए इनका इतना प्यारा स्टेप कट हुआ है, इनको ऐसे ही बाउंस चाहिए थे। जो भी क्लाइंट होते हैं जो चाहते हैं कि हमारी लेंथ भी छोटी ना हो और हमारी कटिंग बहुत बाउंस बहुत अच्छा है हमारे बालों में, तो ये देखिए ये भी एक तरीका है। ऐसा नहीं कि हर एक बालों के लिए ये तरीका यूज़ करें, पर जिनके स्ट्रेट बाल होते हैं और हैवी होते हैं आप उनके लिए यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा कट आया। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much.